एपल मुंबई और दिल्ली जैसे बड़े भारतीय शहरों में एक्सक्लूसिव स्टोर खोलकर बड़ा दाव लगा रही है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये एपल के सीईओ टिम कुक का फोकस भारतीय बाजार पर शिफ्ट होने का संकेत है। ऐसे समय में जब विकसित बाजारों में एपल की बिक्री सुस्त पड़ रही है, कंपनी भारत में चीन जैसी सफलता दोहराना चाहती है। भारतीय स्मार्टफोन मार्केट तेजी से प्रीमियम सेगमेंट की तरफ शिफ्ट हो रहा है। देश में बिकने वाले हैंडसेट्स में तीस हजार रुपए से ज्यादा कीमत के फोन की हिस्सेदारी अभी करीब दस फीसदी है। कोविड से पहले ये चार प्रतिशत थी। स्मार्टफोन कंपनियों की कुल आय में प्रीमियम हैंडसेट्स की हिस्सेदारी पैंतीस प्रतिशत हो गई है। इसलिए एपल भारतीय बाजार में पैठ बढ़ा रही है। वैसे भी 2022 में प्रीमियम फोन में एपल की बाजार हिस्सेदारी सबसे ज्यादा 60 प्रतिशत रही। इस बाजार में सैमसंग की हिस्सेदारी 21 प्रतिशत रही। एपल टाइमिंग का हमेशा ध्यान रखती है। किसी भी बाजार पर फोकस करने के लिए कंपनी सही समय का अंदाजा लगाती है। अब उसे लग रहा है कि भारतीय बाजार में संभावनाओं का फायदा उठाने का ये सही समय है। काउंटर पॉइंट्स के आंकड़ों के मुताबिक साल 2022 में भारत के स्मार्टफोन बाजार में एपल की हिस्सेदारी करीब 6 प्रतिशत हो गई, जो 2020 में 2 प्रतिशत थी। यहाँ अब संभावनाएं काफी हैं। आईडीसी india के रिसर्च मैनेजर के मुताबिक 2022 के दौरान भारत में स्मार्टफोन की औसत बिक्री कीमत 46 प्रतिशत बढ़कर रिकॉर्ड अठारह हजार रुपए से ऊपर निकल गई। लेकिन इस दौरान एंट्री लेवल यानी 12,000 से कम दाम के स्मार्टफोन की बाजार हिस्सेदारी घटकर 46 प्रतिशत रह गई, जो 2021 में चौवन प्रतिशत थी। Nation Speaks bureau report. Apple Mumbai और दिल्ली जैसे बड़े भारतीय शहरों में एक्सक्लूसिव स्टोर खोलकर बड़ा दाव लगा रही है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये एपल के सीईओ टिम कुक का फोकस भारतीय बाजार पर शिफ्ट होने का संकेत है। ऐसे समय में जब विकसित बाजारों में एपल की बिक्री सुस्त पड़ रही है, कंपनी भारत में चीन जैसी सफलता दोहराना चाहती है। भारतीय स्मार्टफोन मार्केट तेजी से प्रीमियम सेगमेंट की तरफ शिफ्ट हो रहा है। देश में बिकने वाले हैंडसेट्स में तीस हजार रुपए से ज्यादा कीमत के फोन की हिस्सेदारी अभी करीब दस फीसदी है। कोविड से पहले ये चार प्रतिशत थी। स्मार्टफोन कंपनियों की कुल आय में प्रीमियम हैंडसेट्स की हिस्सेदारी पैंतीस प्रतिशत हो गई है। इसलिए एपल भारतीय बाजार में पैठ बढ़ा रही है। वैसे भी 2022 में प्रीमियम फोन में एपल की बाजार हिस्सेदारी सबसे ज्यादा 60 प्रतिशत रही। इस बाजार में सैमसंग की हिस्सेदारी 21 प्रतिशत रही। एपल टाइमिंग का हमेशा ध्यान रखती है। किसी भी बाजार पर फोकस करने के लिए कंपनी सही समय का अंदाजा लगाती है। अब उसे लग रहा है कि भारतीय बाजार में संभावनाओं का फायदा उठाने का ये सही समय है। काउंटर पॉइंट्स के आंकड़ों के मुताबिक साल 2022 में भारत के स्मार्टफोन बाजार में एपल की हिस्सेदारी करीब 6 प्रतिशत हो गई, जो 2020 में 2 प्रतिशत थी। यहाँ अब संभावनाएं काफी हैं। आईडीसी india के रिसर्च मैनेजर के मुताबिक 2022 के दौरान भारत में स्मार्टफोन की औसत बिक्री कीमत 46 प्रतिशत बढ़कर रिकॉर्ड अठारह हजार रुपए से ऊपर निकल गई। लेकिन इस दौरान एंट्री लेवल यानी 12,000 से कम दाम के स्मार्टफोन की बाजार हिस्सेदारी घटकर 46 प्रतिशत रह गई, जो 2021 में चौवन प्रतिशत थी। Nation Speaks bureau report.